हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Business Mahir में। मैं हूं अनुज, आपका करियर दोस्त। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं पांच ऐसे जॉब्स के बारे में जो बहुत ही अच्छा और अच्छी सैलरी का जॉब्स है, तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, यह पांच जॉब ऐसे जॉब हैं जो गवर्नमेंट सेक्टर में और प्राइवेट सेक्टर में दोनों जगह पे अच्छी सैलरी देते हैं। और साथ ही में आप अगर एक स्टूडेंट हैं, आप दसवीं, बारहवीं, ग्यारहवीं और साथ ही में BA, BSc, graduation, post graduation जो भी जो भी आप कर रहे हैं, आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप इसी के साथ अपना करियर स्टार्ट करते हैं कि आपको क्या करना है, आपको कौन सी तैयारी करनी है, प्राइवेट सेक्टर में जॉब करना है या सरकारी सेक्टर में जाकर आपको जॉब करना है, तो आपके लिए डिसाइड करना है। अगर आप एक पेरेंट्स हैं तो भी आपके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। यह वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर होगा, लेकिन इसमें जानकारी बहुत ही अच्छी अच्छी मिलेगी कि यह जॉब्स कौन से हैं, इसके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इसके लिए तैयारी कैसे करें और साथ ही इसमें कितना सैलरी मिलेगा और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है इसका। तो इन बातों पे हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और जो भी व्यूअर जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ताकि आपके लिए हम ऐसे ही यूजफुल जानकारी वर्धक वीडियो बनाते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का हमारा पहला जॉब है टीचर की नौकरी। टीचर की नौकरी में सैलरी के साथ साथ रिस्पेक्ट भी बहुत मिलता है और छुट्टियां भी बहुत अधिक मिलती हैं इसमें। तो अगर आपको चीज़ों को समझना बहुत ही अच्छा तरीके से आता है और साथ ही में आप बहुत ही अच्छे तरीके से किसी भी चीज़ को एक्सप्लेन कर लेते हैं, तो आपके लिए यह नौकरी बहुत ही अच्छी है। आप इसमें अपना करियर बना सकते हैं। दोस्तों, सरकारी टीचर बनने के लिए आपके पास जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए उसमें आपका बीएड कंपलसरी है। अगर आपके पास बीएड का डिग्री है, आप बीएड कर, कर लेंगे, या अभी अभी आप दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं कर रहे हैं तो आप बीएड करेंगे भविष्य में जाके, तभी भी आप सरकारी टीचर बन सकते हैं। इसमें प्राइमरी टीचर हो सकते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर होते हैं और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर होते हैं। प्राइमरी टीचर एक से पाँच तक के बच्चों को पढ़ाते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर छः से दस तक के बच्चों को पढ़ाते हैं और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर दस, ग्यारह से बारह के बच्चों को पढ़ाते हैं। तो आपको बीएड करना पड़ेगा, इसके लिए क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो प्रोफेसर और लेक्चरर बनने के लिए कॉलेज में आपको नेट क्वालिफाई करना पड़ता है। अगर आप नेट क्वालिफाई करेंगे तब आप प्रोफेसर या लेक्चरर बन सकते हैं कॉलेज में। दोस्तों, अब हम इसमें सैलरी की बात करते हैं। तो सरकारी टीचर में जो है कि जो सैलरी होती है वह मिनिमम स्टार्टिंग तीस हज़ार से स्टार्ट होती है और मैक्सिमम इसमें सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार तक सैलरी मिलती है। अगर आप प्राइमरी टीचर बनते हैं तो तीस से पैंतीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी मिलेगी। अगर आप टीजीटी टीचर बनते हैं तो आपको सैलरी लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार के बीच में मिलेगी स्टार्टिंग में। और अगर आप पीजीटी टीचर बनते हैं तो आपको चालीस से पैंतालीस के बीच में स्टार्टिंग में सैलरी मिलेगी। और अगर आप एक कॉलेज में लेक्चरर बनते हैं, प्रोफेसर बनते हैं, तो आपको कम से कम पचास से साठ के बीच में आपकी स्टार्टिंग सैलरी बनेगी।
दोस्तों, अब हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। सरकारी टीचर बनने के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है? तो इसमें एक एग्जाम होता है सी टेट और एस टेट। सी टेट में सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है और एस टेट में स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। स्टेट को टेस्ट को हम कह सकते हैं UP TET, MP TET, Rajasthan TET, Maharashtra TET. जिस सरकार राज्य का होगा उस राज्य के नाम से टेट वो होगा। और जो सेंट्रल टेस्ट टेट होता है वह पूरे सेंट्रल के लिए होगा, पूरे भारत के लिए होगा, जिसमें सिर्फ केंद्रीय विद्यालय में जो भी नौकरियां निकलेंगी, अगर आप सी टेट क्वालिफाई हैं तो आप वहाँ पे अप्लाई करके जॉब ले सकते हैं। और आप जो, जो राजकीय विद्यालय होते हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर विद्यालय आते हैं, वहाँ पे जो वैकेंसियाँ निकलती हैं, तो अगर आप C TET sorry S TET qualify हैं तो आप उसमें नौकरी पा सकते हैं। और अगर आपको लेक्चरर या प्रोफेसर, प्रोफेसर बनना है तो आपको नेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। उसके बाद आप अगर कहीं भी विश्वविद्यालय में नौकरी निकलती है लेक्चरर या प्रोफेसर की, तो वहाँ पे आप नौकरी बड़े आराम से पा सकते हैं नेट क्वालिफाई करने के बाद। दोस्तों, अब हम बात करते हैं प्राइवेट स्कूल टीचर की। प्राइवेट स्कूल टीचर के बन, बनने के लिए आपके अंदर सिर्फ क्वालिटी होनी चाहिए। अगर आपके अंदर क्वालिटी है, आप अच्छा पढ़ा लेते हैं, आपको अच्छा खासा नॉलेज है सब्जेक्ट के बारे में, तो आपको प्राइवेट टीचर आप बहुत आराम से बन सकते हैं। आपके पास बीएड की डिग्री है नहीं है तो भी बाद में भी आप बीएड की डिग्री ले सकते हैं बनने के बाद। दोस्तों, प्राइवेट स्कूल में कुछ ऐसे स्कूल हैं जो बहुत ही अच्छी सैलरी देते हैं, जिसमें जैसे जयपुरिया स्कूल हुआ, सनबीम स्कूल हुआ, दिल्ली पब्लिक स्कूल हुआ और सेंट जेवियर स्कूल हुआ। ऐसे ही बहुत सारे स्कूल हैं जहाँ पे अच्छी सैलरी मिलती है टीचरों को। अगर प्राइवेट टीचर की अगर हम बात करें तो मिनिमम पाँच हज़ार रुपये से स्टार्ट होके अस्सी हज़ार तक सैलरी मिलती है प्राइवेट टीचरों को। जैसा स्कूल होगा उस हिसाब से उसमें सैलरी होगी टीचर की। और टीचर की नौकरी महिलाओं के लिए बेस्ट है, क्योंकि इसमें जो कि वहाँ पे रिस्पेक्ट भी मिलता है और एक अच्छा ऐसा वातावरण होता है जहाँ पे इन्वायरमेंट होता है जहाँ पे कोई असुरक्षा का दिक्कत नहीं होता है इस टीचर की नौकरी में। तो आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपको अपने अंदर देखना पड़ेगा। और साथ ही में आजकल जो तैयारी करते हैं बच्चे सरकारी नौकरी के लिए, आप उनको भी अगर आपका एक सब्जेक्ट पे या भी जितने भी सब्जेक्ट पे अच्छा फोकस है, अच्छा नॉलेज है, तो आप तैयारी भी करा सकती हैं यूट्यूब के यूट्यूब के माध्यम से या माध्यम से, अनअकैडमी के माध्यम से और किसी भी इंस्टीट्यूट के माध्यम से, कोचिंग के माध्यम से। दोस्तों, अब हम बात करते हैं दूसरे जॉब के बारे में। यह जॉब है बैंकिंग सेक्टर का। बैंकिंग सेक्टर में प्राइवेट में भी अच्छे जॉब हैं और सरकारी में भी अच्छे जॉब हैं। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अभी पढ़ाई कर रहे हैं और अगर आपको करियर बनाना है अपना, चाहे वो कोई बिजनेस का हो, चाहे वो किसी जॉब का हो, तो अगर आपको किसी पर्टिकुलर जॉब के बारे में जानकारी चाहिए, बिजनेस के बारे में जानकारी चाहिए, तो आप हमें कमेंट करके बताएंगे, हम उस सेक्टर का पूरा आपको अच्छे से नॉलेज देंगे। यकीन मानिए, हमारे जैसा नॉलेज आपको कहीं नहीं मिलेगा।
तो आप जब हमें कमेंट करके बताएंगे कि आप किस सेक्टर में जाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, तो हम आपके, आपके लिए वीडियो अवश्य बनाएंगे। बस आप हमें कमेंट करके बताएं। दोस्तों, सरकारी बैंक में जॉब करने के लिए आपका क्वालिफिकेशन कम से कम ग्रेजुएशन होना चाहिए, और आप अगर पोस्ट ग्रेजुएट भी कर लेते हैं तो भी आपको बहुत अच्छा है। ग्रेजुएशन में चाहे आप B A, B S C, B com कोई भी सब्जेक्ट किए हों, कोई दिक्कत नहीं है। और पोस्ट ग्रेजुएशन में चाहे आप M A, M com, B com कोई भी किए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप अगर इसमें जो है कि दो नौकरियां होती हैं सरकारी में, पीओ लेवल का और क्लर्क लेवल का। क्लर्क लेवल में जो है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए और पीओ लेवल में जो है कि पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसका जो एग्जाम होता है वह साल में दो बार होता है, एक पीओ का एक क्लर्क का। इसमें जो कि आईबीपीएस करवाती है एग्जाम। आईबीपीएस का फुल फॉर्म है institute of banking personnel selection. तो इसमें एग्जाम होता है। उसके बाद में अगर आप यह एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो आपको सरकारी बैंक में जो भी नौकरी वैकेंसी निकलती है तो वहाँ भी आपको एक एग्जाम देना पड़ता है क्लर्क लेवल में, फिर आपका सिलेक्शन होता है। अगर आप पीओ लेवल का एग्जाम देते हैं तो आपको मेंस क्वालिफाई करना पड़ता है, उसके बाद में इंटरव्यू देना पड़ता है। तो ये प्रोसेस है, आपको अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी उसके लिए, सरकारी नौकरी के लिए, बैंकिंग के लिए। बैंकिंग का अपना अलग ही सेक्टर है, उसके लिए रीजनिंग बहुत सारा पढ़ना पड़ेगा आपको, गणित बहुत सारा पढ़ना पड़ेगा। जितना भी, जितना भी आपका कैलकुलेशन अच्छा है तो उतना ही जल्दी आप क्वालिफाई कर, कर जाएंगे एग्जाम। इसमें आपको इंग्लिश भी अच्छा आना चाहिए। तो ये हो गया। और इसमें जो सैलरी की बात अगर हम करें तो सैलरी भी अच्छी मिलती है, लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग सैलरी क्लर्क की मिलती है और चालीस से पैंतालीस के बीच में मिलती है पीओ की स्टार्टिंग सैलरी। फिर जैसे ही आप काम करते जाएंगे आपका प्रमोशन होगा और साथ ही में आपका सैलरी भी बढ़ेगा। दोस्तों, अगर आप प्राइवेट बैंक में नौकरी करना चाहते हैं तो इसमें भी बहुत सारा ऑप्शन खुला हुआ है, अच्छी सैलरी है, अच्छा जॉब है, अच्छा रिस्पेक्ट है, इसमें भी आप जा सकते हैं। इसका सिलेक्शन जो प्रोसेस होता है वो ये होता है कि आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन, अ, ग्रेजुएशन होना चाहिए और मैक्सिमम आप कुछ भी कर सकते हैं। अगर आपने एमबीए किया हुआ है तो और भी अच्छा है। इसमें जो है कि प्राइवेट बैंक जो होती हैं जैसे ICICI, HDFC, Axis bank वगैरह, अगर आप किसी कॉलेज से एमबीए कर रहे हैं तो वहाँ से डायरेक्ट आपको प्लेसमेंट मिल जाता है, या फिर आप, अ, बैंक के पर्सनल वेबसाइट पेज पे जाके, वेबसाइट पे जाके वहाँ पे करियर का ऑप्शन होता है, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। या फिर कोई आपका जानने वाला अगर बैंक में जॉब कर रहा है किसी भी बैंक प्राइवेट बैंक में, तो उसके रेफरेंस पे भी आपको जॉब मिल सकता है। इसमें अगर हम सैलरी की बात करें तो इसमें स्टार्टिंग सैलरी कम से कम बीस हज़ार रुपये से स्टार्ट होती है और मैक्सिमम साठ सत्तर अस्सी हज़ार तक जाती है अगर मैनेजर लेवल कर लेते हैं आप। तो इसमें भी आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही अच्छा होना चाहिए, इंग्लिश आपको आनी चाहिए, कंप्यूटर का आपको नॉलेज होना चाहिए, तो आपके लिए बैंकिंग जॉब सबसे बेस्ट है। और इसमें टाइम जो होता है वो आठ घंटे का टाइम होता है। आप दस बजे गए जॉब पे और छः बजे वापस आ गए। बस कभी कभार जो है कि क्लोजिंग वगैरह जब होता है साल का, तब थोड़ा सा उसमें, अ, प्रेशर होता है क्लोज करने के लिए, सब कुछ करने के लिए। तो आप प्राइवेट बैंक में भी जा सकते हैं और महिलाओं के लिए प्राइवेट बैंक भी अच्छा विकल्प है। वहाँ पे अक्सर देखा जाता है कि महिलाओं को सेफ और सुरक्षा मिलता है और साथ ही में ये, अ, जॉब भी बहुत ही अच्छा होता है महिलाओं के लिए।
और इसमें जो है कि बहुत सारी बैंक, प्राइवेट बैंक ऐसी भी हैं जो कि आप उनके, अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो आप उनके वेबसाइट पे जाके करियर के ऑप्शन में जाके पीओ लेवल का एक फॉर्म फिलअप होता है, फॉर्म फिलअप कर देंगे तो आपका इंटरव्यू होगा, ग्रुप ग्रुप डिस्कशन होगा, उसके बाद सिलेक्शन होगा। तो आपको वह जो है कि अपने पैसे से आपको बैंकिंग सेक्टर का नॉलेज पढ़ाई करवाती हैं। लगभग वो एक से दो साल का पढ़ाई होता है, उसमें जो भी खर्च आता है वह आपके पेमेंट से लेते, लेते हैं बाद में आपको सेलेक्ट करने के बाद। तो बैंकिंग सेक्टर बहुत ही अच्छा सेक्टर है, आप वहाँ पे जा सकते हैं। बस आपका मोटिव जो है कि वो होना चाहिए कि मैं किस सेक्टर में जाना चाहता हूँ या जाना चाहती हूँ। तो तीसरा जॉब है एचआर मैनेजमेंट। सभी कंपनियों में एचआर की ज़रूरत पड़ती है। एचआर का काम बहुत ही अच्छा होता है, इन्वायरमेंट बहुत ही अच्छा मिलता है। तो इसके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है वह आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और साथ ही में आप एचआर मैनेजमेंट से संबंधित कोर्स कर लीजिए तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। नहीं, बहुत सारी कंपनियां डायरेक्ट आपको रख के ग्रेजुएशन पे ही रख के आपको ले लेती हैं फ्रेशर पे और आपको ट्रेनिंग दे के आपको एचआर मैनेजमेंट का काम सिखाती हैं। अगर आप पहले से ही कोई कोर्स किए हुए हैं तो बेटर है, नहीं तो आप किसी भी कंपनी में अप्लाई करके एचआर एग्जीक्यूटिव, एचआर मैनेजर का जॉब पा सकती हैं, पा सकते हैं। दोनों के लिए है ये जॉब। और यहाँ पे भी सैलरी भी अच्छी मिलती है। बस आपके पास स्किल अच्छी होनी चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए आपको अच्छा खासा, कैसे मैनेजमेंट करना है वो, वो नॉलेज होना चाहिए। तो कहने का मतलब कि आप एचआर मैनेजमेंट कर लीजिए, कोर्स उसका कर लीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा एचआर के लिए। और जो इसमें सैलरी मिलती है वो स्टार्टिंग सैलरी मिनिमम कम से कम बीस हज़ार महीने से शुरू होके पच्चीस हज़ार तीस हज़ार, जैसे ही आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा वैसे ही आपका उसमें प्रमोशन होगा और आपका सैलरी भी बढ़ेगा। दोस्तों एचआर मैनेजमेंट आप कर लीजिए। अगर आप एक महिला हैं या पुरुष हैं, अगर आपको नौकरी की तलाश है, अगर आप अभी स्टूडेंट हैं, भविष्य में आपको जॉब पाना है तो एचआर एक अच्छा ऑप्शन है महिलाओं के लिए जॉब के लिए। और साथ में पुरुष भी जा सकते हैं, लेकिन यह महिलाओं के लिए बेस्ट जॉब है एचआर मैनेजमेंट। एचआर का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन रिसोर्स। इनका काम होता है कि कंपनी में एम्प्लॉय को हायर करना, अच्छे तरीके से अच्छे स्किल वाले लोगों को हायर करना और उनकी देखभाल करना एम्प्लॉय की कि उनको क्या सुविधा है क्या असुविधा है, उनको ट्रेनिंग दिलवाना, कंपनी के बारे में बताना, ज्वाइन से लेकर रिजाइन तक का काम एचआर देखती हैं। तो ये होता है एचआर का काम। दोस्तों आज का हमारा चौथा जॉब है, चौथा जॉब है एयरलाइंस में एयर होस्टेस का और साथ ही में एयरपोर्ट पर जो है कि ग्राउंड स्टाफ का। इसमें महिलाएं भी होती हैं और पुरुष भी होते हैं और महिलाओं के लिए भी यह जॉब बहुत ही बेस्ट है। इसमें भी आपको मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से, और साथ ही में अगर आप जो भी एयरलाइंस से संबंधित कोर्स होते हैं अगर आप उनको कर लेंगे, बगल में स्लाइड में आपको दिख रहा है कि इस, इस ये, ये जो कि कोर्स है, अगर आप वो कोर्स कर लेते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों यह जो करियर है एयरलाइंस का बहुत ही अच्छा करियर है, साफ सुथरा है, इन्वायरमेंट बहुत अच्छा मिलेगा, अलग अलग लोगों से, अलग अलग देशों के लोगों से आपको बात करने का मौका मिलेगा, अलग अलग कल्चर आपको देखने को मिलेगा। और इसमें जो है कि मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होनी चाहिए और साथ ही में आपको एयरलाइंस मैनेजमेंट से संबंधित आपको सजेशन मिल सकता है। और इसमें जो कि जो एयर होस्टेस होती हैं एरोप्लेन में, उनका क्या होता है कि जो उनकी एक हाइट होती है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अभी दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं की पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप अभी से मन बना लीजिए कि आपको करना क्या है, किस सेक्टर में जाना है, तभी आपको जॉब अच्छा मिलेगा। अगर आप अभी नहीं मन बनाएंगे तो बाद में समय निकलता जाएगा, फिर आपको दिक्कत और परेशानियों के सिवा कुछ नहीं होगा। तो दोस्तों एयर होस्टेस का जॉब जो है कि बहुत ही अच्छा है। एयरलाइंस में बहुत सारे जॉब हैं, ग्राउंड कैबिन क्रू है, एयर होस्टेस है, ग्राउंड स्टाफ है जो कि जो एयरपोर्ट में रहते हैं, कस्टमर सर्विस है, तो बहुत सारा जॉब एयरलाइंस में है। अगर आपको उसमें करियर बनाना है तो बना सकते हैं, बहुत सारा जॉब अपॉर्चुनिटी उसमें है और महिलाओं के लिए जॉब बहुत ही अच्छा है। आज का हमारा पांचवा और आखिरी जॉब है महिलाओं के लिए खास करके और पुरुषों के लिए भी है ये, अकाउंट्स एंड फाइनेंस। किसी भी कंपनी में अकाउंट्स एंड फाइनेंस एक अहम रोल अदा करता है। अगर आपको अकाउंट्स का नॉलेज है, आपने बीकॉम किया है, आपको टैली आता है अच्छा खासा, आपका कमांड कंप्यूटर पर अच्छा है, आपको एक्सेल अच्छा आता है, और तो आपको अकाउंट्स एंड फाइनेंस में जाना चाहिए। महिलाओं के लिए भी ये जॉब अच्छा है और इसमें कोई क्वालिफिकेशन का बाउंडेशन नहीं है। हाँ, अगर आपने बीकॉम किया है, एमकॉम किया है, कॉमर्स से आपका सब्जेक्ट है, तो आपके लिए यह जॉब बहुत ही बेटर है किसी भी कंपनी में। और आपको कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए साथ ही में। तो अगर आप एक, एक, एक स्टूडेंट हैं और कॉमर्स के में पढ़ते हैं तो अकाउंट्स एंड, एंड फाइनेंस में आप सीए बन सकती हैं और उससे भी छोटे छोटे लेवल का जॉब होता है अकाउंट्स एंड फाइनेंस में, तो एंट्री लेवल पे आप जा सकती हैं। और इसमें मिनिमम सैलरी की बात करें तो बीस हज़ार रुपये से लेकर के इसमें भी पचास साठ हज़ार रुपये महीने आपको मिल सकता है बड़े आराम से। बस आपको आपके अंदर स्किल होनी चाहिए, आपके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए। कोई भी काम करने के लिए आपके अंदर स्किल और क्वालिटी बहुत ज़रूरी है। मेहनत, ईमानदार, ये सब तो बात है ही है। बाकी जो है कि दोस्तों जॉब तो बहुत सारा है। आज हमने जो आपको पांच हाई पेडेड और बेस्ट जॉब बताए हैं महिलाओं के लिए, इसमें पुरुष भी जा सकते हैं, मेल भी जा सकती हैं। और साथ ही में आज का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा कृपया कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो वो भी हमें कमेंट करें, हम आपको बताएंगे, उसकी जानकारी पूरी जानकारी आपको देंगे। और दोस्तों वैसे तो बहुत सारे जॉब हैं, आप कहेंगे तो मैं आपके लिए और भी जॉब का वीडियो बना दूंगा और किसी भी बिजनेस का प्रकार का बिजनेस के लिए चाहिए वीडियो तो भी दे दूंगा। आप बिल्कुल चिंता मत करिए, अपना पढ़ाई अच्छे से करिए, फोकस करिए कि आपको क्या करना है।